Hello and welcome to my kitchen. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ सर्दियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद गुड़, गोंद और ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। कैल्शियम से भरपूर ये लड्डू हड्डियों को मजबूत करता है और शरीर में इम्यूनिटी बूस्ट करता है। पौष्टिक और ताकतवर तो ये लड्डू है ही, स्वाद में भी एकदम लाजवाब है। तो चलिए देखते हैं कि ये healthy laddu कैसे बनाते हैं। ये लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये गेहूँ का आटा। तो 250 ग्राम आटा लिया है और गुड़ लिया है, गुड़ से बनाएँगे तो 200 ग्राम के करीब मैंने गुड़ लिया है। और ये गोंद है, ये देखिए इस तरह का गोंद होता है जो कि बिल्कुल स्टोन के जैसे बिल्कुल साइन करता है। तो इसे हमें भुनना है, फ्राई करना है। तो ये 100 ग्राम मैंने गोंद लिया है। इस गोंद को जब हम भूनते हैं ना तो ये पॉपकॉर्न के जैसे बड़े हो जाते हैं, हल्के हो जाते हैं। इसके अलावा भी हमें बहुत सारी सामग्री चाहिए जो आगे हम आपको बताते रहेंगे। तो सबसे पहले हम गोंद को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने भारी तले का कढ़ाई रखा है और इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच के करीब हम ये घी डाल देंगे। तो यहाँ पर शुद्ध घी में ही हम सारे लड्डू बनाएँगे। तो ये मैंने देसी घी लिया है पतंजलि का, इसलिए ये येलो आपको दिख रहा होगा क्योंकि ये गाय का घी है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा गोंद करके डालेंगे थोड़ा थोड़ा फ्राई करेंगे। और इसे हमें धीमी आंच पर ही भुनना रहता है, लो टू मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पर इसे हम भून देंगे तो ये अंदर से नहीं पक पाते हैं। तो धीमी आंच पर इसे हमें भुनना है ताकि ये अंदर से भी ये अच्छे से क्रंची हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से ये भून करके बड़े हो जाते हैं। इसी तरह से हम सारा ही जो गोंद है इसे थोड़ा थोड़ा करके हम फ्राई कर लेंगे। भुनने के बाद ये बिल्कुल हल्के और करारे हो जाते हैं। तो इसे हमें कुछ देर तक इस तरह से फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक पक जाए और करारे हो जाए। तो ये हो चुका है, अब हम निकाल लेते हैं इसे। तो इसे भुनने में थोड़ा सा ज़्यादा घी लगता है। तो यहाँ पर जितना भी हमने लिया था सौ ग्राम, इसे हम पूरा ही बारी बारी भून लेंगे। तो यहाँ पर हमने सारा इस तरह से भून लिया है। अब हम इसमें फिर से थोड़ा सा घी डालेंगे। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच करीब मैंने फिर से यहाँ पे घी डाल दिया है। अब हमने यहाँ पे लिया है ये पचास ग्राम के करीब बादाम, आलमंड बादाम लिया है और इसे भी हम भून लेंगे। तो हम इसमें जो भी ड्राई फ्रूट हम डालेंगे उसे हम भून लेंगे। तो ड्राई फ्रूट भूनने के बाद बिल्कुल क्रंची हो जाते हैं, तो लड्डू में काफ़ी अच्छे लगते हैं खाने में। ये देखिए बादाम जो है भून चुका है। इसमें अब हम डालेंगे ये काजू। तो यहाँ पर मैंने लिया है पचास से साठ ग्राम के करीब ये काजू लिया है। इसे भी हम इसी तरह से तल लेंगे, बिल्कुल क्रिस्पी। तो जो भी ड्राई फ्रूट्स हम यूज़ करेंगे, आप इसमें कम या अधिक भी कर सकते हैं ड्राई फ्रूट्स। ये देखिए ये भी हो चुका है, तो इसे भी हम निकाल लेंगे और बारी बारी करके हमें सभी ड्राई फ्रूट्स इसी तरह से तल लेना है।
तो ये सभी ड्राई फ्रूट्स तल लेने से इसमें जो नमी होती है वो निकल जाती है और इसमें क्रंचीनेस आ जाता है, जिससे कि लड्डू का स्वाद बहुत ही बढ़िया हो जाता है और जो नमी होती है वो निकल जाती है, जिससे कि लड्डू जो है वो जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, वो बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे किशमिश भी मैंने ले लिया है पचास ग्राम के करीब और इसे भी हम इस तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये भी हो चुका है और इसे भी हम निकाल लेते हैं अभी। तो अभी इसमें भी थोड़ा सा घी बचा है तो इसी घी में हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच मेलन सीड्स, खरबूजे का बीज है और इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे कोकोनट पाउडर। तो डेसिकेटेड कोकोनट है तो मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट। और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे पचास ग्राम खसखस, यानी कि पॉपी सीड्स, पोस्ता के दाने भी बोलते हैं इसे। और इन तीनों को हमें भून लेना है। तो इसे हम हल्के से धीमी आंच पे गोल्डन होने तक इसे हम भून लेंगे। तो ये देखिए हो चुका है। अब हम इन सभी को निकाल लेंगे। ये सभी भून चुके हैं अच्छे से। और अब हम इसे कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच और घी और इसमें हम डालेंगे ये मखाना और इसे भी हमें क्रिस्पी भून लेना है, बिल्कुल क्रंची। तो इसे हम धीमी आंच पे ही भून लेंगे। तो मखाना लगभग 25 ग्राम के करीब लिया है, लगभग हाफ कटोरी के करीब। तो मखाने को हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाए। तो ये देखिए हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे और फिर से हम इसमें घी डालेंगे। तो यहाँ पर अब हम डालेंगे हल्दी। तो यहाँ पर आधा छोटा चम्मच मैं हल्दी डाल रही हूँ, हल्दी पाउडर। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो नहीं डालें। और फिर मैंने इसमें डाल दिया है ये सौंठ पाउडर। तो एक छोटा चम्मच मैंने सौंठ पाउडर डाल दिया है। अब हम इसे चला के हल्का सा भून लेंगे और फिर हम इसके बाद इसमें डालेंगे ये बेसन। तो एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे बेसन लिया है और बेसन को भी इसके साथ हम हल्का सा भून लेते हैं। जब बेसन भी हल्का सा भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे सूजी। तो सूजी भी मैंने यहाँ पे लगभग एक बड़े चम्मच के करीब लिया है और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर सूजी और बेसन डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो नहीं डालें, लेकिन इसे डालने से और भी ज़्यादा लड्डू का टेस्ट बढ़ जाता है। तो इसे हमें भुनना है जब तक कि इसका कच्चापन ना निकल जाए, हल्दी और सौंठ जो भी हमने डाला है। अब हम इसमें ये डालेंगे आटा, जो गेहूँ का आटा हमने लिया था ढाई सौ ग्राम, तो इसे भी हम डाल करके भुनेंगे इसमें।
तो आटे को हमें धीमी आंच पर ही भुनना है। तो इसमें थोड़ा सा घी और डाल दे रहे हैं। इस तरह से हमने यहाँ पे दो चम्मच और घी ऐड कर दिया है ताकि आटा जो है वो अच्छे से भुन जाए। तो घी के साथ जब धीमी आंच पे आटा भुनेगा तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाती है इसमें और ये बहुत अच्छे से भुन जाता है। तो इसे भुनने में लगभग 12 से 15 मिनट का समय लग जाएगा क्योंकि इसे हम धीमी आंच पे भुन रहे हैं और अच्छे से भुनना है ताकि आटे का भी कच्चापन निकल जाए और ये बहुत ही खुशबू अच्छी आने लगे। तो आप देख सकते हैं जो आटे का कलर है वो हल्का सा चेंज हो गया है। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और अब मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया। इसे हम निकाल लेंगे एक बड़े से बर्तन में ताकि ये थोड़ा ठंडा होता रहे। अब मैंने यहाँ पे गुड़ की चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन ले लिया है और इसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच के करीब पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है हमें। और फिर हम डाल देंगे इसमें ये गुड़ जो हमने लिया था 200 ग्राम के करीब गुड़, और इसे हमें मेल्ट करना है। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक गाढ़ी और चिपचिपी सी चाशनी बनानी है। और अगर बहुत ज़्यादा आप पका देंगे तो लड्डू जो है वो बहुत जल्दी कड़क हो जाएंगे, हार्ड हो जाएंगे। तो बस गुड़ को पिघलने के बाद इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए, अच्छे से ये उबल जाए, तो बस हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो ये देखिए ये हो चुका है। तो बस हम हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हमें ठंडा करने के बाद ही डालना है। तो पूरी तरह ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा ठंडा करना है इसे हमें। तो इससे पहले हम इसे छान लेते हैं ताकि जो गुड़ में गंदगी होगी वो निकल जाती है। तो एक बार इसे ज़रूर छान लें। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसे दूसरे बर्तन में छान लिया है और इसे हम अभी रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। तो हल्की सी जब इसमें गर्माहट रहेगी तब हम बनाएंगे, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो ये देखिए आटे को भी हमें इस तरह के बर्तन में निकाल लिया है। तो थोड़ा सा ठंडा भी हो चुका है ये। अब हम इसमें मिलाएंगे सारे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर ये बादाम हमने लिया है, इसे हम पीस लेंगे। आप चाहे तो इसे बारीक काट करके भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसे हल्का सा दरदरा मोटा सा पीस लिया है और ये किशमिश हम इसे इसी तरह से डाल देंगे। और काजू को भी आप पीस करके डाल सकते हैं या फिर इस तरह से टुकड़ों में काट करके या तोड़ करके। तो मैं इसे इस तरह से तोड़ दे रही हूँ। तो छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ करके डाल देंगे या फिर ऐसे भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसे डाल देते हैं इसे भी। और हमने जो ये खरबूजे के बीज और पॉपी सीड्स वगैरह ये हमने भून के रखा था, इसे भी हम डाल देंगे। तो सारी सामग्रियाँ जो हमने भून के रखा था अब हम इसमें मिला देंगे। ये देखिए मखाना लिया था मैंने, मखाने को भी हमने इस तरह से पीस लिया है। तो हाथों से तोड़ के या क्रश करके भी डाल सकते हैं, जिस तरह से आपको पसंद हो।
तो इसलिए हम एक ऐसे बर्तन में लेते हैं जिसमें कि हम सारा मिश्रण अच्छे से मिला करके रख सकें। तो ये है गोंद, आप देख सकते हैं इस तरह से दबाने से बहुत ही अच्छे से क्रंची हो जाता है। तो इसे हम पीसेंगे नहीं, इस तरह से कोई सा भी एक मैसर ले लें या फिर कटोरी या ग्लास भी ले लें, उसे आप इस तरह से मैश कर दें। बहुत ही जल्दी ये इस तरह से मैश हो जाता है। तो हल्का हल्का इसे मैश करना है, बहुत पूरा नहीं मैश करना है, ताकि थोड़े से बड़े इसके दाने रहें। लड्डू में बिल्कुल दानेदार इसका स्वाद आएगा। तो गोंद के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और ठंडियों में इसे खाना तो बहुत ही फ़ायदेमंद है, इसलिए Gond ke laddu अक्सर लोग ठंडियों में बनाते हैं। तो ये देखिए, इसे भी हमने यहाँ पे मिक्स कर दिया है। अब इन सभी सामग्रियों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। तो इसमें हम मैंने अभी इलायची पाउडर नहीं डाला था, तो थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर हम डाल देंगे और इसे भी हम मिक्स कर देंगे। तो एक दो चम्मच और मैं इसमें घी ऐड कर दे रही हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर लड्डू बनाने में लगभग 200 से 250 ग्राम के करीब घी जो है यूज हो चुका है। तो अब हम गुड़ भी डाल देंगे। तो ये देखिए, अब ये जो गुड़ की चाशनी है इसे भी हम डाल करके इस तरह से मिला देंगे। तो गुड़ और आटे का जो मिश्रण है इसमें बिल्कुल हल्का सा गर्माहट है, बिल्कुल ठंडा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है। तो इसी तरह के मिश्रण हमें तैयार करने हैं। तो बस टेन परसेंट जब गर्माहट रह जाए तब हमें इसका लड्डू बनाना है। तो पहले तो गुड़ की चाशनी को हम मिला देंगे अच्छे से। तो यहाँ पे पूरा ही मैंने गुड़ का चाशनी डाल दिया है और हाथों से इसे ऊपर नीचे चारों तरफ से अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद तब हम लड्डू बनाएंगे। तो लड्डू बनाने से पहले एक बार अपने हाथों को ज़रूर साफ़ कर लें ताकि लड्डू जो है वो अच्छे से बनेंगे और हाथों पर हल्का सा घी ज़रूर लगा लेंगे। तो इस तरह से लड्डू अपने हिसाब से जितनी बड़ी साइज़ आपको बनानी हो इस तरह से दबाते हुए हम इसके लड्डू बना लेंगे गोल गोल शेप के। तो आप देख सकते हैं इसे बनाना बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। बस इसमें INGREDIENTS थोड़े से लगते हैं, वो आप अपने हिसाब से थोड़ा कम या अधिक भी कर सकते हैं। तो ये देखिए लड्डू इस तरह से बन कर के तैयार हो गए हैं। तो इसी तरह से हमें सारा लड्डू बना लेना है। ये देखिए, तो ये देखिए परफेक्ट लड्डू बन करके रेडी है। तो ये पौष्टिक लड्डू डायबिटीज़ के लोग भी खा सकते हैं क्योंकि इसे हमने गुड़ से बनाया है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद एंड बाय बाय।